नमस्कार, मैं हूं प्रियंका संभव, आप देख रहे हैं money9. तो देश का बजट पेश हो चुका है और इस बजट को आपने कितना समझा? अब मेरे और आप ही जैसे टैक्स पेयर, निवेश करने वाले और बचत करता तो शायद टैक्स के उसी हिस्से को ज़्यादा ध्यान से सुनते हैं जिसमें टैक्स से जुड़े अनाउंसमेंट होते हैं। और इस बार वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एकदम पांच पॉइंट में हमें टैक्स में जो भी छूट, जो भी रिबेट वो दे रही है वो बता दी है। लेकिन एक शब्द I hope आपने मिस नहीं किया होगा, जो भी बदलाव किए हैं इस बजट में वो सिर्फ और सिर्फ नए टैक्स रिजीम वालों को ही वो फायदा मिलने वाला है। तो डिकोड कीजिए कि टैक्स के फ्रंट पर क्या हुआ है, जो लोग सेविंग करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनके लिए इस बजट में क्या हुआ है। मुझे पता है हम सब टैक्स के फ्रंट में जो बदलाव है उसे सबसे ज़्यादा उत्सुकता से जानना चाहते हैं, क्योंकि सवाल जेब का है भाई, कितना पैसा निकलेगा सबको जानना है। लेकिन इसके साथ साथ आप कहाँ निवेश करें, और एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो इस बार के बजट में है वो है आपके पैन कार्ड को लेकर के। पैन कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगा। कैसे, ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। डीजी लॉकर अगर आपने अभी तक अपने फ़ोन पर डाउनलोड नहीं किया है तो शायद ये वक्त हो गया कि आपको इसे डाउनलोड कर लेना चाहिए। तो मैं हूँ प्रियंका संभव और मेरे साथ जुड़े हैं certified financial planner Jitendra Solanki ji. Thank you so much Jitendra sir, इतनी जल्दी आकर के हमारे लिए बजट को डिकोड करने के लिए। और इनसे मैं एक एक करके वो सारे सवाल जो आपके मन में है वो पूछने वाली हूँ, और अगर मुझसे कुछ मिस होगा तो प्लीज़ जुड़िए इस लाइव ब्रॉडकास्ट में और अपने सवाल हमें लाइव भेजते रहिए, हम उसे तुरंत इसी समय पूछेंगे अपने एक्सपर्ट से। तो पुरानी रिजीम में आपको कितनी सारी छूट मिलती है? आप ऑलमोस्ट चार पाँच लाख रुपए बचाते हैं, आपको डेढ़ लाख की छूट मिलती है एटीसी में। एटीडी में अगर आप health insurance लेते हैं तो उस पर आपको छूट मिलती है पच्चीस, पचास, सत्तर हज़ार तक की छूट जा सकती है। इसके अलावा आपको छूट मिलती है आपके होम loan के इंटरेस्ट के पेमेंट पर सेक्शन 24 के तहत, एटीसीसीडी के तहत, एनपीएस के तहत। लेकिन इन सारी छूट से छुटकारा आपको लेने के लिए एक तरह से निर्मला सीतारमण बोलती हुई नजर आई हैं। पहली बार उन्होंने ये बात कही थी बजट 2020 में, जब वो टैक्स की नई रिजीम लेकर आई थी, और इस बार फिर से कहीं ना कहीं बिना बोले ही उन्होंने कह दिया कि देखिए अब पुराने रिजीम वालों को जो है उसको भूल जाना चाहिए। क्यों जितेंद्र जी, मुझे तो यही मैसेज मिला है। उन्होंने बोला नहीं है, लेकिन जो पुरानी रिजीम वाले हैं शायद उनको अब नए रिजीम में शिफ्ट करना होगा, क्योंकि नए रिजीम को उन्होंने आखिर में कहा ये एक डिफॉल्ट अब होगा।
देखिए, जब भी ये नई टैक्स रिजीम इंट्रोड्यूस हुई थी तो मैसेज तो क्लियर था कि अब यूनिफॉर्म टैक्सेशन की तरफ अगर हम बढ़ रहे हैं तो वो नया टैक्स रिजीम एप्लीकेबल होगा।
इस बार शायद वो पूरी तरह से थ्रस्ट कर दिया, क्यों डिफ़ॉल्ट बन गया। यानी कि अगर आप Income Tax फाइल करोगे तो डिफ़ॉल्ट नए टैक्स रिजीम में करोगे। आपको ऑप्शन दे दिया कि पुराना आप कर सकते हो। पहले क्या था, डिफ़ॉल्ट पुराना था, मतलब आप पुराने में फाइल करो, नया अगर आपको ऑप्ट करना है तो करो। अब नए में ही फाइल करो, पुराना अगर आप ऑप्ट करना चाहते हो तो करो। अब इसका एक मैसेज क्लियर है कि अगले कुछ सालों में शायद पुराना टैक्स रिजीम पूरी तरीके से बंद हो जाए।
यानी बिना बोले ही उन्होंने सारे मैसेजेस जो हैं वो कह दिए।
क्लियर कर दिया, मैसेज पूरी तरह से क्लियर है कि अब आगे से यूनिफॉर्म टैक्सेशन में यही एप्लीकेबल होगा।
बिल्कुल, उन्होंने अंत में कहा कि देखिए ये जो है नई टैक्स रिजीम अब डिफॉल्ट टैक्स रिजीम हो गई है और जो लोग पुराने में टैक्स, पुरानी रिजीम के तहत टैक्स अदा करते हैं वो वैसे ही करते रहेंगे, पर वो अगर ऑप्ट उनको बताना होगा कि देखिए हम ओल्ड रिजीम में कर रहे हैं, तो मैसेज बहुत क्लियर है। तो पांच चीज़ें जो उन्होंने की हैं आज के बजट में, एक एक करके अब उन्हें समझते हैं। जितेंद्र जी, सबसे पहला, सात लाख तक की जिनकी इनकम है, जिनकी कमाई केवल सात लाख है और उससे ऊपर नहीं है, उन्हें अब कोई टैक्स नहीं देना होगा, बशर्ते नई टैक्स रिजीम वो चुने।
बिल्कुल, इस बार अगर सारे बेनिफिट देखो तो नई टैक्स रिजीम के हैं। और ये सात लाख वाला जो ऑप्शन है कि सात लाख तक आपका टैक्स ज़ीरो होगा, इसमें एक चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, वो ही समझने की कि सरकार ने रिबेट को जो है बढ़ाया है।
हम्म
जो पुराने टैक्स रिजीम में या पहले जो पाँच लाख तक था उसमें भी टैक्स रिबेट होती थी, तीन लाख तक तो आपको फाइल ही नहीं करना है, आपको पूरी तरह से एग्जेम्पशन है। लेकिन जब आप सात लाख तक जा रहे हैं तो यहाँ पे टैक्स रिबेट मिलेगा, यानी कि आप टैक्स फाइल करोगे, लायबिलिटी निकालोगे, सरकार की तरफ से वो ज़ीरो कर दी जाएगी और आपको जो है ज़ीरो टैक्स पे करना पड़ेगा।
ठीक है, तो ये रिबेट है, जिस तरह से 87 ए रिबेट मिलती थी, शायद उसमें ही कुछ संशोधन हम देखेंगे। अभी तक पाँच लाख तक की इनकम को ये रिबेट मिलती थी, यानी उन्हें टैक्स तो फाइल करना पर उन्हें कोई जीरो टैक्स, निल टैक्स देना होता था। तो इनकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी कम हुई है, ये भी एक कैलकुलेशन मेरे पास है। बत्तीस हजार पाँच सौ रुपए की इन पर जो टैक्स लाइबिलिटी थी अब वो जीरो हो गई है, लेकिन शर्त वही नई टैक्स रिजीम। अगर आप नई टैक्स रिजीम में हैं, सात लाख तक की आपकी कमाई है तो आपको ये रिबेट मिलेगी। अब आते हैं दूसरी बात पर, और दूसरी बात है कि इन्होंने टैक्स के स्लैब्स को, जो नई टैक्स रिजीम में छह टैक्स स्लैब थे अब पांच हो गए हैं।
वो थोड़ा सिंप्लीफाई किया है। अब छः टैक्स स्लैब बहुत ही कंफ्यूजिंग हो जाता है, उसको कैलकुलेट करना कौन से टैक्स स्लैब में आते हैं, और सडनली थोड़े थोड़े you know suddenly tax slab बढ़ा, तो उसको सिंप्लीफाई करके पांच टैक्स स्लैब में कर दिया है।
हम्म
और उस टैक्स स्लैब को देखें तो जीरो टू थ्री नील है, three to six lakh five percent आता है, six to nine ten percent है, nine to twelve fifteen percent है, twelve to fifteen twenty percent है और fifteen and above thirty percent, यानी कि पाँच टैक्स स्लैब जो है अब रहेंगे, which is more simplified format than the previous one.
हाँ, लेकिन इसमें जो बात थी कि जीरो टू थ्री लाख, यानी कि तीन लाख तक की इनकम पे कोई आपको टैक्स नहीं देना है, उसके ऊपर देना है।
ये जो बेसिक एग्जेम्पशन इनकम की जो बढ़ी है, ये पुराने वालों को भी फायदा मिलेगा ना? मतलब ये दोनों के लिए है या सिर्फ नई वालों के लिए है?
बेसिक एग्जेम्पशन को बढ़ाया है, ढाई से तीन लाख किया है, वो क्लैरिटी अभी आना बाकी है, हम finance बिल में देखेंगे वो क्लैरिटी आती है, पर मे, मेरी नज़र में शायद दोनों को मिला है बेनिफिट।
ओके, पर मुझे ऐसा नहीं लग रहा है।
ठीक है कि बेसिक एग्जेम्पशन
<laughs> आप लोगों को क्या लग रहा है जो इस शो को देख रहे हैं? मैं तो फिंगर क्रॉस कर रही हूँ कि ये हमारे लिए भी हो।
पॉसिबिलिटी हो सकती है कि केवल, क्योंकि पुराना टैक्स रिजीम की हम बात ही नहीं कर रहे हैं, तो हो सकता है नए की जो है।
आ, आ, मैं बताऊं मुझे क्यों लग रहा है कि नहीं, क्योंकि उन्होंने बहुत क्लियरली कहा है कि ये नई टैक्स रिजीम के नए स्लैब हैं, तो मुझे लग रहा है कि शायद पुरानी
हाँ, टैक्स स्लैब नए रिजीम के ही हैं, टैक्स स्लैब पुरानों में कोई चेंज नहीं है, कोई बेनिफिट इंट्रोड्यूस नहीं है।
कोई नहीं है, बस एक छोटी सी हमें आस है कि शायद हमारा जो बेसिक एग्जेम्पशन है वो ढाई से तीन।
वो हो सकता है, पर उसमें कितना बेनिफिट है? आप ढाई से तीन पचास हज़ार पे अगर आप पाँच परसेंट भी करते हैं, साढ़े सात, वैसे ही पाँच लाख तक आप ज़ीरो हैं, पाँच लाख तक तो वैसे ही ज़ीरो है ना।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे नहीं लगता वो एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन का फ़ायदा सिर्फ ये है कि आपको फाइल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, सिर्फ इतना बेनिफिट होता है, बाकी तो सात लाख वाला भी ज़ीरो टैक्स पे करेगा।
ओके, ये नई वाली टैक्स रिजीम पे बहुत मेहरबान है वित्त मंत्री।
देखिए, मैसेज क्लियर था, नए टैक्स रिजीम में जाना है, और मैं तो कहता हूँ डिफ़ॉल्ट हो गया मतलब आप समझिए यही एप्लीकेबल होगा आगे चल के।
यानी वो जो सारे हम इन्वेस्टमेंट करते थे, हमें insurance की प्रीमियम हम जो पे कर रहे हैं उसकी छूट मिल जाती थी, ईपीएफ पे जो हमारा कंट्रीब्यूशन सैलरीड का जाता है उस पर छूट मिल जाती थी, एनपीएस पर अगर आप निवेश करो उस पर छूट मिल जाती थी। इन सबको भूल जाना है हमें।
देखिए, एट्टी सी का बेनिफिट तो गया, health insurance का बेनिफिट भी गया, होम loan का टैक्स बेनिफिट भी गया, तो ऑब्वियसली ये सब बेनिफिट चले जाएंगे। आगे चल के क्या हम इक्विवेलेंट आ पाते हैं इस नए टैक्स रिजीम में, वो आगे समय बताएगा गवर्नमेंट कहाँ तक इसमें बेनिफिट इंट्रोड्यूस करती है। फिलहाल तो अगर आप जाते हैं तो वो सब डिडक्शन भूलने पड़ेंगे आपको।
ओके, सो पुरानी और नई रिजीम का सबसे बड़ा डिफरेंस यही था कि पुरानी रिजीम अगर आप फॉलो करते हैं टैक्स रिजीम तो आपको बहुत सारी डिडक्शन मिलती हैं।
अब
2020 में जब नई रिजीम को इंट्रोड्यूस किया था वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने बजट स्पीच में, तो उन्होंने ये कहा था कि ऑलमोस्ट इस नए टैक्स रिजीम में 70 तरह के डिडक्शंस को वो बाय बाय कह रही हैं, और अब तो ऐसी फीलिंग हो रही है कि पुराने टैक्स रिजीम को ही बाय बाय कह रही है।
वो होगा, I think हम लोगों को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। जब सरकार ने डिफ़ॉल्ट कर दिया है तो अब डिफ़ॉल्ट का मतलब तो यही है ना कि होगा एप्लीकेबल यही, आप पुराने का बेनिफिट जब तक लेते रहो जब तक सरकार उसको बंद नहीं कर रही है। जिस दिन सरकार बंद कर देगी फिर नए टैक्स रिजीम में सब कुछ चलेगा। अब सरकार शायद धीरे धीरे करेगी कि बेनिफिट इक्विवेलेंट आ जाए, पुराने टैक्स रिजीम को सडनली ख़त्म करके, और अगर नए में टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा है तो एक तरह से टैक्स लाइबिलिटी आपने बढ़ा दी मिडिल क्लास फैमिली की, ठीक है ना।
हम्म।
तो शायद सरकार वो टाइम ले रही है कि धीरे धीरे करके बेनिफिट बराबर आ जाए, लेकिन एक यूनिफॉर्मिटी आ जाए। अब इतने सारे डिडक्शन हैं सरकार को देने पड़ते हैं, तो उन सबको हटा के यूनिफॉर्म टैक्सेशन आ जाए तो उस वो एप्लीकेबल होगा।
चलिए, अब जो तीसरी बात जो कही गई है और वो भी नई टैक्स रिजीम वालों के लिए ये फ़ायदा है और वो है कि जो लोग सैलरीड हैं या जिन्हें पेंशन मिलती है और जिन्हें फैमिली पेंशन मिलती है, उनके लिए स्टैंडर्ड डिडक्शन की शुरुआत अब हो जाएगी नई रिजीम में। नई रिजीम में कोई डिडक्शन नहीं था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि स्टैंडर्ड डिडक्शन एंट्री मार रहा है नई रिजीम में।
तो स्टैंडर्ड डिडक्शन पहले एप्लीकेबल नहीं था नई टैक्स रिजीम में, पुराने में रिजीम में एप्लीकेबल था, वो पचास हज़ार तक था।
पुराने रिजीम में था।
यहाँ पे उसको ढाई हज़ार बढ़ा के और स्टैंडर्ड डिडक्शन को इंट्रोड्यूस किया है, लेकिन इनकम साढ़े पंद्रह लाख या उससे अगर आपकी ज़्यादा है तो उनको ये स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा।
ठीक है।
तो स्टैंडर्ड डिडक्शन इंट्रोड्यूस कर दिया है। वही मैं कह रहा हूँ कि सरकार धीरे धीरे क्या बेनिफिट लेके आती है जिससे कि पुराने के बराबर हमारी टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा ना हो, उससे कम चाहे हो जाए या उसके बराबर हम फॉल करें, तभी हमें नए टैक्स रिजीम का फायदा है, वरना टैक्स लाइबिलिटी तो बढ़ जाएगी।
ओके, सो बावन हजार पाँच सौ रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा सैलरीड और अगर आपको फैमिली पेंशन मिलती है और अगर पेंशन से आपकी कमाई है, लेकिन ये होना चाहिए साढ़े पंद्रह लाख रुपए से ज़्यादा, तभी आपको बावन हजार पाँच सौ रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा नई रिजीम में। तो ये एक एंट्री दिख रही है कि एक डिडक्शन को अब न्यू टैक्स रिजीम में पुश किया गया। ये एकमात्र डिडक्शन है जो आपको नई टैक्स रिजीम में मिल रहा है। अच्छी बात है, सरचार्ज कम किया गया है, राइट? जिन लोग जो हाई अर्नर्स हैं, अब इसमें भी पुराने और नए का भी द्वंद है क्या?
सरचार्ज
केवल नए वालों को ये सरचार्ज का, और कितना कम हुआ ये भी समझाइए।
नहीं, देखो अब ये बेसिकली क्या है कि जो सबसे हाईएस्ट टैक्स रेट है इंडिया में वो अराउंड 42.74% होता है, which is highest in the world. दुनिया में सबसे ज़्यादा टैक्स रेट है। और ये बहुत टाइम से हो रहा था कि हम क्यों सबसे ज़्यादा टैक्स पे करते हैं पूरी दुनिया के अंदर।
हम्म।
तो आई थिंक सरकार ने उसको कम करने के लिए सरचार्ज क्योंकि 37% था उसको 25% कर दिया। तो मेजर पोर्शन तो सरचार्ज का बहुत हैवी है और सरचार्ज लगता है इतना जब पाँच करोड़ से ज़्यादा की इनकम होती है, तो वहाँ बेनिफिट दिया है कि सरचार्ज को कम करके जो हाईएस्ट टैक्स लायबिलिटी है उसको कम कर दिया है।
हम्म। हम्म।
तो हम 42.74% से हम नीचे आ जाएंगे।
जो कि नीचे, जो कि अनाउंस स्पीच में मैंने सुना कि सैंतीस से अब ये पच्चीस फीसदी हो जाएगा।
वो सरचार्ज का रेट है
हाँ, सरचार्ज कम होगा, सैंतीस से पच्चीस हो जाएगा।
25%,
तो ओवरऑल जो 42.7% का जो टैक्स लगता था नीचे आ जाएंगे,
वो हम नीचे आ जाएंगे हम। तो बेसिकली हम दुनिया में जो सबसे हाईएस्ट टैक्स you know वो लेवल हट जाएगा।
वो वाला लेबल हट जाएगा। लेकिन ये जो है वो केवल हाई अर्नर्स के लिए होता है ना, ये सरचार्ज वाला, यानी किस किस इनकम की कैटेगरी?
हाँ, ये सरचार्ज हाई अर्नर पाँच करोड़ से ऊपर की जब आपकी इनकम होती है तब ये सरचार्ज एप्लीकेबल होता है। तो ये
ओके, तो ये ये अगेन ये मिडिल क्लास टैक्स पेयर्स के लिए नहीं है ये।
नहीं, ये आई थिंक ये शायद उस लेवल को कम करने के लिए कि हम सबसे ज़्यादा tax you know paying country हैं।
तो चलिए एक लेबल वो हटा देंगे, हम सबसे ज़्यादा जो है टैक्स नहीं वसूल रहे हैं, उसको नीचे लाने की कोशिश की गई है सरचार्ज को कम करके। अब पांचवी जो टैक्स के फ्रंट पर बात हुई है वो हुई है कि जो नॉन गवर्नमेंट जॉब में जो लोग रहते हैं उनके लिए लीव इनकैशमेंट की लेवल को जो है वो बढ़ा दिया गया है। ये थोड़ा समझाइए कैसे फ़ायदा होगा। उन्होंने कहा कि 2002 से जो है वो तीन लाख पर थी, अब इसे 25 लाख पर ले गए हैं।
देखिए, लीव एनकैशमेंट जो प्राइवेट एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको leave encashment as a benefit मिलता है। तो यानी कि आपको जो लीव अगर रह जाती है आप उसको एनकैश कर सकते हो, ठीक है। उसका जो एग्जेम्पशन था वो तीन लाख तक था।
हम्म।
आप मतलब आप लीव एनकैशमेंट जब करते हो तो आपको तीन लाख तक पे कोई टैक्स नहीं पे करना होता है। अब ये बहुत पुराना चला आ रहा है, ये इसको बढ़ाने की ज़रूरत थी, कंसीडरिंग इन्फ्लेशन बढ़ गया, कॉस्ट ऑफ you know बढ़ गई है, हमारी लिविंग स्टैंडर्ड जो है कॉस्ट वो बढ़ गई है। तो उसको कंपनसेट करने के लिए या उसको बराबर लाने के लिए आज की कॉस्ट पे सरकार ने उसको तीन लाख से बढ़ाकर पच्चीस लाख तक कर दिया है। तो ये एक बेनिफिट है जो इंट्रोड्यूस हुआ है, जो भी जिनको भी लीव एनकैशमेंट मिलता है उनको अब पच्चीस लाख तक के बेनिफिट पे कोई टैक्स नहीं पे करना होगा, which is a you know great benefit.
बिल्कुल, ये अच्छी बेनिफिट उन्होंने दी है कि 25 लाख कर दिया जो लीव इनकैशमेंट, जो शायद जब आप रिटायर होते हैं तो आपको पूरे साल जो आपने काम किया, और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए तीन लाख था, इसे 25 लाख पर ले गई।
Right.
ये एक अच्छी बात हुई है क्योंकि मैं भी नॉन गवर्नमेंट जॉब में हूँ तो मुझे लगता है कि मेरे जैसे लोग इससे खुश होंगे। I am sure बहुत लोग जो देख रहे होंगे। कुछ आपके सवाल हैं तो प्लीज़ भेजिए हमें, हम लाइव जुड़े हुए हैं। सुखदेव सोहल जी ने लिखा है middle class muddled and taken for granted. Sukhdev ji, आ, आ, बिल्कुल मिडिल क्लास को लग रहा होगा कि जो खासतौर पे लोग जो पुरानी टैक्स स्कीम में वो थोड़ा सा आज मुझे भी लग रहा है थोड़ा सा कि मैं I am feeling little cheated, क्योंकि उम्मीद थी कि कुछ हमें मिलेगा पर नहीं मिला है। तो अब अब शायद हमें तैयार हो रहा होगा कि हम नए टैक्स रिजीम में जाएं। तो नए टैक्स रिजीम और पुराने टैक्स रिजीम में क्या फ़र्क है? तो जो पुराना टैक्स रिजीम है उसमें आपके तीन टैक्स रेट्स हैं, पाँच परसेंट, बीस परसेंट और फिर तीस परसेंट। लेकिन वहीं नई टैक्स रिजीम में आज के बदलाव के बाद अब पांच टैक्स के रेट आपको नजर आने वाले हैं। सबसे पहले पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट और तीस परसेंट। अगर जितेंद्र जी मैं पूछूं, ये जो नए जो इतने सारे जो नए अब टैक्स रेट अब जब आ चुके हैं तो इस व्यवस्था में कितना टैक्स की बचत होगी? वित्त मंत्री भी कुछ नंबर्स कोट कर रही थी, खासतौर पे ये नंबर काफ़ी है कि जिन लोगों की कमाई नौ लाख तक है उन्हें साठ हज़ार रुपए टैक्स देने पड़ते थे, अब पैंतालीस हज़ार देने होंगे। आई मीन वो एकदम सीधा जो है बहुत कम हो गया है।
जी वो बात सही है। पहली बात, एक इनकम के ऊपर तो टैक्स स्लैब बराबर है, चाहे पुराना हो चाहे नया हो, जहां पंद्रह बीस लाख से ऊपर आप क्रॉस करते हैं तो टैक्स स्लैब बराबर है, हायर टैक्स स्लैब।
हम्म।
अब ये जो पंद्रह लाख तक का जो गैप है ना, इसके अंदर बेनिफिट इंट्रोड्यूस मेन हुआ है और उसी के अंदर मेन बेनिफिट मिल रहा है। तो जो निर्मला जी ने कहा था वो ये कि जो लोग 9 लाख की इनकम है जिनकी, उनको बेनिफिट है कि साठ हज़ार पहले पे करते थे, अब पैंतालीस हज़ार पे करेंगे।
हम्म हम्म।
जिनकी 15 लाख की इनकम है वो पहले 1.87 पे करते थे, अब 1.5 पे करेंगे। तो यानी कि लगभग हम देखते हैं तो कहीं पे जो है आपको अगर, मैं अगर टोटल देखूं बेनिफिट तो सात लाख की इनकम अगर हम लेते हैं, चलो सात लाख पे पहले जो टैक्स लगता था वो आपको बत्तीस हज़ार पाँच सौ लगता था, अभी वो नील हो जाएगा, तो सीधा बत्तीस हज़ार पाँच सौ का बेनिफिट हो गया।
हाँ जी। हम्म। बिल्कुल।
दस लाख की जो इनकम है उस पर लगभग लगभग पंद्रह हज़ार का बेनिफिट आपको मिला। पंद्रह लाख पे है वहाँ पे थर्टी नाइन थाउजेंड या उसके अराउंड बेनिफिट मिला।
हम्म।
इसके ऊपर वो ऑलमोस्ट स्टैंडर्ड हो जाता है क्योंकि आपका टैक्स रेट जो है लगभग सेम हो जाता है।
हम्म।
तो ये मेरा मानना है कि जो पंद्रह लाख तक की इनकम है, सात से पंद्रह, वहाँ पे ज़्यादा बेनिफिट इंट्रोड्यूस हो गया।
हम्म।
इसके ऊपर जो है फिर पुराने टैक्स रिजीम में लो या नए टैक्स रिजीम में लो तो एक इनकम के बाद तो टैक्स रेट तीस परसेंट ही लगता है, वहाँ पे वो सेम है।
तो ये जो नई टैक्स रिजीम के साथ इतना इतना इसे बढ़ावा जो देने की कोशिश की जा रही है, ये किसके लिए सही है? अब यानी एक तरह से सरकार कह रही है कि देखिए आप जो निवेश करेंगे, आप जो बचत करेंगे, वो आप कर रहे हैं अपने भविष्य के लिए, उसका टैक्स से कोई लेना देना नहीं होगा आगे जा करके, क्योंकि नई रिजीम में तो हमें कोई छूट नहीं मिल रही है।
देखिए इसमें क्या है, सरकार ऑब्वियसली सरकार का ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव है कि भाई जितने डिडक्शंस हम देते हैं इनको सब किसी तरह से you know wind up किया जाए, ख़त्म किया जाए। बहुत सारे डिडक्शन अवेलेबल हैं। अब सरकार ये ज़रूर करेगी नए टैक्स रिजीम में कहीं टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा ना हो, क्योंकि टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा थी इसलिए ज़्यादा लोगों ने ऑप्ट नहीं किया, इसलिए ये बेनिफिट इंट्रोड्यूस किए,
okay, इस बार हम देख रहे हैं कि टैक्स बेनिफिट काफी मिल रहा है और हम्म हम्म
काफ़ी मिल रहा है, ठीक है ना, तो इसीलिए वो इंट्रोड्यूस बेनिफिट किया है। अब आगे भी शायद सरकार कुछ ना कुछ बेनिफिट लेके आएगी, लेकिन हाँ एक एक बात ज़रूर है कि जो पहले था पुराने टैक्स रिजीम में था उसमें कुछ सेविंग हम करते थे, होम loan घर लेते थे हम, होम loan पे टैक्स बेनिफिट मिलता था, वो एक एडिशनल बेनिफिट होता था। तो मैं इसको अगर ये मानूँ कि शायद होम loan कॉस्टली हो जाएगा, भाई पहले आपने होम loan लिया दो लाख तक का टैक्स बेनिफिट भी ले लिया, पर वो दो लाख का टैक्स बेनिफिट गया तो मेरा होम loan तो कॉस्टली हो गया क्योंकि मुझे उस पर बेनिफिट नहीं मिल रहा है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
अब वो मेरा यहाँ पे कैसे कंपनसेट होगा? तो ये सब चीज़ें एक मिडिल क्लास का आदमी यही सोचता है कि वो
तो उनके लिए मुश्किल है जिनके पास होम loan है और जो सेक्शन 24 के तहत दो लाख का ब्याज पर छूट ले रहे होंगे, अगर वो अब नए में जाएंगे तो ये छूट नहीं मिलेगी।
देखिए बहुत लोग, बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं, health insurance भी लोग काफ़ी लोग इसलिए लेते हैं क्योंकि उनको टैक्स बेनिफिट मिलता है एटीडी Income Tax में, ठीक है।
सेक्शन 80 डी Income Tax का है।
अब अगर वो Income Tax बेनिफिट अगर वो डिडक्शन ख़त्म कर दिया जाए तो health insurance लेने के लिए जब तक नीड नहीं होगी तब तक आदमी जाएगा नहीं।
हम्म
अभी क्या है कि डिडक्शन लेने के लिए भी health insurance इतना ले लेता है कि पच्चीस हज़ार का वो प्रीमियम पे करे या पंद्रह हज़ार दस हज़ार का प्रीमियम पे करे, बट अब उसे अगर डिडक्शन ही नहीं मिलेगा तो क्या वो health insurance लेना बंद कर देगा?
हम्म हम्म
ठीक है, तो वो जब ज़रूरत होगी तभी लेगा।
बिल्कुल।
तो शायद कहीं ना कहीं थोड़ी सी हैबिट में ज़रूर you know चेंजेस आ सकते हैं।
तो सरकार जो अब तक हैंड होल्डिंग करती थी कि आप निवेश कीजिए और टैक्स आप इतना बचा रहे होंगे, उससे अब सरकार मुंह फेरती हुई नजर आ रही है। राम बाबू विजय हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं और पूछ रहे हैं कि क्या स्टैंडर्ड डिडक्शन नए रिजीम में मिलेगा और सीनियर सिटीजन को बैंक ब्याज पर पचास हज़ार की छूट नए रिजीम में मिलेगी या नहीं। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन जी हाँ इस बार इंट्रोड्यूस हुआ है, पर किस तरह से इंट्रोड्यूस हुआ है जितेंद्र जी इनको बता दीजिए। नए रिजीम में स्टैंडर्ड डिडक्शन की बात करो, सीनियर सिटीजन को जो बैंक जमा पर जो छूट मिलती है वो मिलती रहेगी नई रिजीम में अगर ले।
देखिए अभी अभी तो आपको जो है ऑप्शन दिया गया है कि आप ओल्ड रिजीम में कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। अब नए रिजीम में वो छूट मिलती है नहीं मिलती है, मैं जैसे मैंने कहा सत्तर डिडक्शन कंप्लीटली जो है ना ख़त्म कर दिए गए। अब उसमें से कौन सी डिडक्शन कंटिन्यू है वो देख के पता लगेगा। बट मेरी राय में सीनियर सिटीज़न के लिए हो सकता है वो डिडक्शन जो है कंटिन्यू हो, ओके। और आ, अगर बाई चांस आपका कंटिन्यू नहीं होता है तो अभी फ़िलहाल तो आप ओल्ड में फाइल कर सकते हैं, ओल्ड में वो बेनिफिट क्लेम कर सकते हैं। लेकिन आ, इस तरीके से बहुत सारे डिडक्शन ऐसे होंगे जो शायद आपको फोरगो करने पड़ेंगे। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आगे चल के सरकार कहीं ना कहीं कुछ एडिशनल बेनिफिट इंट्रोड्यूस करेगी इसी टैक्स रिजीम में, ताकि इसको अट्रैक्टिव बनाया जा सके।
हम्म। क्योंकि अभी तक तो देखिए स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं था, अब इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन का बेसिकली राम बाबू जी अब जो है नए रिजीम में एंट्री हम देख चुके हैं, लेकिन शर्त है साढ़े पंद्रह लाख से ज्यादा आपकी कमाई नहीं हो।
साढ़े पंद्रह और ये फैमिली और पेंशनर्स को भी मिलेगा, ठीक है, तो आपकी आय होनी चाहिए।
लेकिन इनके क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है, मुझे लग रहा है शायद वो वो हिस्सा जो है कि बैंक ब्याज पर जो पचास हजार तक की छूट मिलती है वो नए रिजीम में अगर कोई सीनियर सिटीजन है तो उन्हें शायद नहीं मिल पाएगी।
शायद नए रिजीम में वो डिडक्शन जो है वो भी उन डिडक्शन में आता है जिसमें कि वो छूट जो है ख़त्म कर दी गई है।
बिल्कुल हाँ। सो यहाँ पे एक फायदा एंट्री ले रहा है वो है स्टैंडर्ड डिडक्शन का, लेकिन ये जो ब्याज पर छूट मिलती है शायद वो नहीं मिलेगी।
तो
सुखदेव सोहल जी ने हमें सबसे पहले सवाल भेजा था और अब फिर वो कह रहे हैं कि what would happen to home loan benefit, I feel cheated. तो I think आपने जवाब भी दे दिया है, लेकिन होम loan बेनिफिट भी नहीं मिलेगा सुखदेव जी आ, अगर आप नई रिजीम में शिफ्ट करते हैं तो। लेकिन जब तक पुरानी रिजीम है और हम अगर उससे फायदा उठा रहे हैं तो हम तब तक उससे बने रहेंगे, क्योंकि ऐसा तो सरकार नहीं करेगी कि रातों रात उसे बंद कर देगी।
आई थिंक जब तक आपको वो ऑप्शन मिल रहा है आप बेनिफिट ले सकते हैं। नहीं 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 नहीं, सरकार ने कह भी दिया है डिफ़ॉल्ट चाहे सरकार ने इंट्रोड्यूस किया हो, बट सरकार ने ये कहा है कि अगर आपको पुराने बेनिफिट में कंटिन्यू करना है तो आप कर सकते हो, वो ऑप्शनल कर दिया है। डिफ़ॉल्ट ये कर दिया है लेकिन वो ऑप्शनल कर दिया है।
ओके, सो जैसे अभी ऑफिस में क्या होता था कि जब हमें अपना भरना होता था तो हमें हमसे पूछा जाता था कि आप क्या नहीं लेंगे, तो अब आपका ऑफिस पूछेगा कि आप पुरानी में बरकरार रहेंगे <laughs> so, या आप नए में चेंज करेंगे। So it's up to you कि आप चेंज करें या नहीं करें। गोपाल कथूरिया पूछ रहे हैं पुराने में ढाई से तीन हो गया है स्टैंडर्ड डिडक्शन भी। Okay, standard exemption limit I think Gopal ji अगर हो गया तो अच्छी बात है, हमें भी अभी क्लैरिटी नहीं मिली, अभी हमने वो डॉक्यूमेंट्स देखे नहीं, अगर आप हमें ये बता रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, कुछ अच्छी बात तो ओल्ड रिजीम वालों को भी <laughs> मिलनी चाहिए।
एग्जाम्पशन है वो, एग्जाम्पशन
शिल्पी अग्रवाल पूछ रही सीनियर सिटीजन्स के लिए अलग रेट है या यही सात लाख तक? I don't think so अलग रेट है सीनियर सिटीजन सीनियर सिटीजन्स के लिए नई रिजीम में कोई अलग रेट तो नहीं।
किसके लिए? टैक्स नहीं, कोई अलग रेट नहीं है। वो तो Income Tax स्लैब जो होते हैं वो इनकम के बेस पे होते हैं, आपकी एज के अकॉर्डिंग नहीं होता है।
हम्म हम्म हम्म
जो बेनिफिट वो मिलता है, शायद Income Tax ने भी वो बेनिफिट इंट्रोड्यूस किया था कि सीनियर सिटीजन को फाइलिंग से जो है एग्जेम्पशन मिल सकता है कि आपको return फाइल करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपका इनकम केवल यहाँ से हो कंसिडरेशन।
हम्म। सात लाख तक का होगा तो उन्हें भी रिबेट का फायदा है।
सात लाख तक का है, प्लस सीनियर सिटीजन्स को एक बेनिफिट और है जो you know study कर सकते हैं कि उनको जो है Income Tax फाइल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर उनका कंडीशन स्पेसिफाइड है जो Income Tax ने की है, तो वो बेनिफिट है। लेकिन टैक्स स्लैब यही रहेगा अगर आप टैक्स फाइल करते हैं तो।
ओके शिल्पी जी, सो टैक्स स्लैब पे कोई अच्छी खबर सीनियर सिटीजन को नई रिजीम में तो नहीं मिल रही है, वही टैक्स स्लैब रहेगा। सात लाख तक कमाई है तो रिबेट होगी, टैक्स फाइल करना होगा लेकिन कोई टैक्स उन्हें नहीं देना होगा, उनको पूरा रिबेट मिल जाएगा, निल टैक्स रहेगा। महेंद्र कुमार पूछ रहे हैं, ओ महेंद्र जी आपने मेरे दिल की बात कह दिया। महेंद्र बोल रहे हैं, is it an indication there will be no PPF in future? Yes, ऐसा हो सकता है कि पीपीएफ का कोई फायदा नहीं मिलेगा।
नहीं, पीपीएफ का देखिए, पीपीएफ का अभी एक बेनिफिट है कि सेक्शन 80 सी जो है वो नहीं मिलेगा, बाकी तो
हाँ, तो फिर पीपीएफ नहीं मिलेगा। पीपीएफ का फायदा तो टैक्स का डिडक्शन तो हम जो लेते थे वो तो नहीं मिले।
हाँ टैक्स डिडक्शन आप नहीं ले पाएंगे, बाकी तो कंपाउंडिंग है लॉन्ग टर्म। देखिए सरकार क्या बोल रही है, सरकार ये बोल रही है आप डिडक्शन मत लीजिए, आप प्लानिंग अपने आप करिए, ठीक है, हम आपको प्रोडक्ट दे देंगे, हैंड होल्डिंग नहीं करेंगे, आप प्लानिंग करिए अपनी, आप अपनी प्लानिंग खुद करिए।
ओके, हाँ, हम आपके हैंड होल्डिंग नहीं करेंगे, आपको खुद करना है। हाँ,
तो सरकार उस पर आपको जोर दे रही है।
हम्म,
पीपीएफ की जहां तक बात है, एट्टी सी खत्म हुआ है, लेकिन आपका जो है और जो बेनिफिट है वो तो कंटिन्यू रहेंगे।
ठीक है। तो महेंद्र जी, एटीसी का जो डिडक्शन आप क्लेम करते हैं वो नहीं मिलेगा, पीपीएफ तो चलता रहेगा। अब ये आप पर है कि आप इसमें निवेश करें या ना करें, लेकिन सरकार कह रही है कि देखिए भैया हम इसका डिडक्शन नहीं देंगे नई रिजीम में, पुरानी रिजीम में है तो लेते रहिए जब तक पुरानी रिजीम चल रही है। आशीष परमार कह रहे हैं, is there any limit for is there any limit for switching between old and new? मैं ठीक से नहीं समझ पा रही हूँ।
नहीं, ऐसे कोई लिमिट नहीं करी है सरकार ने, आपको ऑप्शन दिया जाएगा।
हाँ, ओके,
अभी ओल्ड टू न्यू तो ख़त्म ही कर दिया, अब तो न्यू टू ओल्ड है। अगर आपको स्विच करना है तो न्यू टू ओल्ड करना पड़ेगा, तो अभी ओल्ड टू न्यू था, तो अभी ऐसी कोई लिमिट नहीं है।
हाँ हाँ, कोई लिमिट नहीं है अगर आपको स्विच करना। आपको क्या लगता है तैयारी कर लेनी चाहिए क्या स्विच करने की? <laughs>
तो मुझे तो यही लगता है आप अगले कुछ सालों में आप देखिएगा ओल्ड रिजीम शायद नहीं रहेगी, क्योंकि अब डी देखिए डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट करने का मतलब क्या है?
अरे शुभ शुभ बोलिए जितेंद्र जी, क्या बोल रहे हैं, सच में नहीं नहीं।
डिफ़ॉल्ट करने का मतलब क्या है कि अब आप फाइल करोगे तो न्यू रिजीम में फाइल करोगे, पुराना अभी हम कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है ना, पुराना कंटिन्यू कर रहे हैं, बट अब सरकार के ऊपर है कि पुराना कब वो ख़त्म कर दे। एक भाई थोड़े थोड़े बेनिफिट, अब क्या किया देखिए सरकार ने क्या किया कि स्टैंडर्ड डिडक्शन इंट्रोड्यूस कर दिया, थोड़े टैक्स स्लैब में चेंज कर दिया, तो टैक्स लायबिलिटी कम हो गई।
ओके, ये सरकार के हाथ में तो सब कुछ है, जब उनका मन करेगा खत्म कर देगा। हम्म,
जहां टैक्स लायबिलिटी आपकी पुराने के बराबर पहुंच जाएगी वहां पे सरकार पुराना खत्म कर देगी।
Okay, so get ready. मेरी तरह अगर आप भी थोड़ा सा चीटेड फील कर रहे हैं तो गेट रेडी, <laughs> खत्म हो सकता है। श्याम सुंदर जी पूछ रहे हैं टीडीएस और tax rate change in case of winning from online gaming and trading in virtual currencies. हाँ, इस पर भी आया है कि ऑनलाइन गेमिंग और ट्रेडिंग, इस पर आप हमारे हमें क्लैरिटी होगा, लेकिन हाँ टीडीएस के कुछ उन्होंने कुछ लिमिट्स को ज़रूर किया है।
इस पर अभी थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा क्या है एग्जैक्टली।
श्याम सुंदर जी सॉरी, हम इसे आंसर अभी नहीं कर पा रहे हैं। कुणाल पांड्या लिख रहे हैं so nothing for mid range tax payer. Yes Kunal, very true. Green job से रोजगार वृद्धि में आपका आकलन, तो हम जॉब पर एक अलग शो लेकर आएंगे। श्याम सुंदर जी पूछ रहे हैं life insurance policy maturity receipt में क्या चेंज हुआ है, प्लीज एक्सप्लेन।
हम्म, ये अभी थोड़ा स्टडी करने की ज़रूरत है। कुछ तो आया है जहां सरकार ने कहा है और अ, क्या एग्जैक्टली वो कंडीशंस हैं, अभी मेरे ख्याल से सारी क्लैरिटी जब finance बिल आ जाएगा तो उसमें सब क्लैरिटी हो जाएगी कि सरकार ने एक्चुअली में कहा क्या है।
हम्म
तो लाइफ insurance पे क्या मैच्योरिटी टैक्सेबल करी है कोई पर्टिकुलर प्रीमियम के ऊपर, हो सकता है उससे रिलेटेड कुछ हो। तो I think ये जब वो क्लैरिटी हो जाएगी उसके बाद ही हम आंसर कर पाएंगे कि क्या है एग्जैक्टली।
okay बिल्कुल, तो हमें finance बिल का इंतज़ार है, थोड़ा सा हमको इसको पढ़ना होगा। FM said beyond limit for provident fund tax rate from thirty to twenty, ऐसा तो हमने कुछ सुना नहीं है, आपने कुछ सुना है क्या?
नहीं, प्रोविडेंट फंड पे भी कुछ कहा है, कुछ कहा है, बट हाँ कहा है, but I think क्या होता है ना कि बजट के दिन हम लोग पर्सनल टैक्सेशन पे और you know benefit क्या इंट्रोड्यूस हुए हैं इस पे हमारा ज़्यादा फोकस हो जाता है।
कुछ का अच्छा कहा है, मैंने नहीं सुना। Okay, I missed it probably. Hmm I guess उसके फाइन प्रिंट्स जो हैं जब हमारे सामने finance बिल होगा तो वो हम लेकर आएंगे फिर से एक बार। सो uh, uh, हमने बात कर ली कि टैक्स में अब किस तरह से आपको स्लैब्स नई रिजीम में कम कर दिया है, किस तरह से आपकी टैक्स लाइबिलिटी जो है नई रिजीम में अब कम हो जाएगी। सात लाख तक की अगर आपकी इनकम है तो केवल अगर आप नई रिजीम ही ऑप्ट करेंगे तो आपको रिबेट मिलेगा, जीरो टैक्स देना होगा। स्टैंडर्ड डिडक्शन अब नई रिजीम में आपको मिलने वाला है। तो इनसे कुछ जुड़े सवाल हैं तो पूछेगा हमसे, जहां तक हो सकेगा हम करेंगे। सरचार्ज में कमी की गई, यानी जो पाँच करोड़ से ज़्यादा की जिनकी इनकम पाँच करोड़ या उससे ज़्यादा की इनकम है उनके लिए जो है हाईएस्ट जो उनका टैक्स रेट है वो कम कर दिया गया है। लीव इनकैशमेंट पर ये जो है तीन लाख था जिसे पच्चीस लाख नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए। ये पांच टैक्स से जुड़े बदलाव जो हैं आज के बजट में नजर आए। लेकिन अब टैक्स से थोड़ी हम गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। आ, ओके आ, लेकिन एक सवाल ये मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है, शुभम पूछ रहे हैं, शुभम जोशी, ईएलएसएस mutual fund बंद हो गए हैं क्या? <laughs>
नहीं, ईएलएसएस mutual fund बंद नहीं हो गए हैं, लेकिन ईएलएसएस mutual fund पे आपको एट्टी सी बेनिफिट मिलता था। हाँ, कल को अगर ओल्ड रिजीम बंद हो जाए तो एट्टी सी बंद हो जाएगा, तो शायद ईएलएसएस mutual fund भी बंद हो जाएंगे, या ईएलएस वो बेनिफिट ही खत्म हो गया ना, एट्टी सी का बेनिफिट ही खत्म हो गया ना।
अरे शुभ शुभ बोलिए
तो ये अभी है, अभी है, जब तक है कंटिन्यू करिए, मैं तो कहता हूँ।
अभी तो है, ओल्ड रिजीम में है। हाँ। जब तक है तब ईएलएसएस पे ऐसी कोई खबर नहीं आई है शुभम कि ये बंद हुआ है।
लेकिन मेरे नहीं,
लेकिन हाँ, अगर आप नई रिजीम में जाएंगे तो आप इसका ऑटोमेटिकली फ़ायदा नहीं उठा रहे होंगे, और अगर सरकार चाहती कि हम सभी नई रिजीम में चले जाएं तो धीरे धीरे
भाई एक इन्वेस्टर के लिए अगर मैं वो एट्टी सी का बेनिफिट नहीं उठा रहा हूँ तो मैं क्यों इन्वेस्ट करूँगा? फिर मैं ओपन एंडेड mutual fund में इन्वेस्ट करूँगा ना।
हाँ, बाय।
तो वो वो अट्रैक्टिवनेस जो होता है ना वो ख़त्म हो जाएगा।
हम्म, क्योंकि इसमें तो तीन साल का लॉक इन भी होता है। एब्सोल्युटली ओके। सो शुभम जी, मैं कहूँगी शुभ शुभ बोलिए, अभी ख़त्म नहीं हुआ, जब जाएंगे हम तब देखेंगे। ओके, सात लाख का लिमिट ओल्ड रिजीम में है क्या? जॉन पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, जो कुछ भी है नए टैक्स रिजीम के लिए है, ओल्ड रिजीम के लिए कोई बेनिफिट नहीं है।
आ, नहीं है, नहीं है, एकदम नहीं है, एकदम क्लियरली है। ओके जॉन, सो कोई सात लाख की जो लिमिट है वो केवल नई रिजीम वालों के लिए, और अगर आप पुरानी रिजीम में तो आपके लिए ये लिमिट होगी इस रिबेट को पाने के लिए पाँच लाख। अगर आपकी कमाई पाँच लाख है तो आपको ये रिबेट मिलेगी। Okay, is NPS rebate possible in new regime? Jiten sir?
NP NPS rebate eighty C का बेनिफिट होता है, एक तो एट्टी सी है और एक जो न्यू डिडक्शन है एट्टी सी सी डी है।
नहीं मिलेगा, एटी सी सी डी है।
आ, वो एक बार स्टडी करना होगा एग्जैक्टली, वो डिडक्शन भी ख़त्म हो जाएगा। जैसा मैंने कहा आप सेवेंटी डिडक्शन है तो सबके सवाल जो है ना हर डिडक्शन को लेके आएंगे। जो मोटे मोटे डिडक्शन है वो तो ख़त्म है, ये हमें पता है। तो एट्टी सी है, एट्टी डी है, एच आर ए एग्जेम्पशन है, ये ख़त्म कर दिए हैं।
हम्म।
अब एन पी एस में एम्प्लॉयर डिडक्शन स्टिल अवेलेबल है क्या, या एन पी एस मैच्योरिटी पे स्टिल अवेलेबल है क्या? I think N P S maturity पे तो स्टिल अवेलेबल रहेगा, लेकिन जो क्या है, जो हम बेसिक इन्वेस्टमेंट के टाइम पे जो डिडक्शन लेते हैं ना वो खत्म किए गए, मैच्योरिटी पे कोई डिडक्शन खत्म नहीं हुए हैं।
रिबेट जो हमें टैक्स के,
ये बात समझने की ज़रूरत है।
हाँ,
हम जो इन्वेस्टमेंट के टाइम पे डिडक्शन लेते हैं ना नए टैक्स रिजीम में, वो खत्म किए हैं।
ओके, सो eighty C, eighty D, eighty C C D यानी कि आपका insurance premium, health insurance premium, NPS, home loan का इंटरेस्ट, इन सबको न्यू रिजीम में से ये बाहर है। पुराने रिजीम में तो उसका फ़ायदा उठाइए, पुरानी रिजीम अभी बंद नहीं हुई, अभी चालू है, लेकिन नई रिजीम को ज़्यादा फ़ायदे दे रहे हैं, सरकार उसे बहुत प्रोत्साहन दे रही है, तो I think समझदार को इशारा काफ़ी है।
एक्चुअली डिफ़ॉल्ट का ना बहुत बड़ा असर हो गया है, जहां लोग यही समझने लगे हैं कि पुराना टैक्स रिजीम सडनली ख़त्म कर दिया गया है, क्योंकि डिफ़ॉल्ट मतलब आप इसी टैक्स स्लैब के अंदर पे करोगे।
<laughs> हाँ, Okay, so in new regime, John का एक और सवाल है, only standard deduction of fifty K is applicable?
हम्म, और कोई डिडक्शन नहीं है।
नहीं, पचास हज़ार का नहीं है, बल्कि बावन हज़ार पाँच सौ रुपये का डिडक्शन है और आपकी इनकम जो है वो साढ़े पंद्रह लाख से ऊपर है तो आपको ये मिलेगा।
बावन हज़ार पाँच सौ
पीपीएफ इज टैक्स फ्री और टैक्स पेएबल, अमित चौधरी का सवाल है।
नहीं, PPF still remain tax free, वो ट्रिपल ई स्टेटस में अभी भी है, उसको ख़त्म नहीं किया गया।
हम्म, अभी भी है। हाँ, देखिए उसका स्टेटस वही है, उसकी मैच्योरिटी की रकम जो मिलेगी वो भी वैसे ही रहेगी, और अगर आप उससे अभी एटीसी का डिडक्शन ले रहे हैं वो भी आपको मिलता रहेगा, अनलेस कि आप न्यू रिजीम में शिफ्ट हो जाएंगे, तब आपको पीपीएफ का फायदा टैक्स के तौर पर नहीं मिलेगा। जिसको कुछ आता हो उसे ये ओके, नो अदर डिडक्शन, ठीक है।
क्या पीपीएफ के ब्याज को इनकम में शामिल करके इनकम काउंट होगी या अभी इस ब्याज पर छूट मिलेगी?
नहीं, अभी उस ब्याज पे छूट मिल रही है, अभी ऐसा कुछ इंडिकेशन आया नहीं है और मुझे नहीं लगता ऐसा कोई इंट्रोड्यूस हुआ है कि उसको जो है टैक्सेबल किया गया है।
हम्म, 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 हम्म।
उसको अगर टैक्सेबल कर देंगे तो अब समझने की ज़रूरत है कि सरकार के लिए एक बहुत बड़ा सेविंग एलिमेंट है, उसका अट्रैक्टिवनेस ख़त्म हो जाएगा।
राइट। श्याम सुंदर जी बोल रहे हैं, now ULIP having premium payable exceeding 2.5 lakh have been excluded from the purview of clause 10D of section 10 of the Act. I guess ये हमें क्रॉस चेक करना होगा श्याम जी, finance बिल के फाइन प्रिंट पर हमें देखना होगा। चलिए अब टैक्स पर हमने काफ़ी बात कर ली, कुछ और बातें भी हुई हैं इस बजट में, उस पर भी बात कर लेते हैं। तो महिलाओं के लिए एक स्कीम आई है निवेश की, हाँ, महिला सम्मान सर्टिफिकेट, ये स्मॉल सेविंग स्कीम के तर्ज पर है। अ, ये कैसी लिख रही है आपको?
देखिए, महिलाओं के लिए और ख़ासकर वुमेन यू नो चाइल्ड के लिए भी, गर्ल चाइल्ड के लिए भी, तो ये स्कीम सरकार ने इंट्रोड्यूस की है, महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट जिसको बोला गया है। छोटी स्कीम है, दो साल के लिए बनाई गई है, इस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा।
हम्म
एक तरह से वुमेंस के लिए एक सेविंग प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया गया है जिसकी लिमिट मैक्सिमम दो लाख रखी गई है अभी।
हम्म
यानी कि जो छोटे-छोटी जो महिलाएँ होती हैं, ठीक है, जो जो छोटा कमाती हैं या जिनकी कोई सेविंग है, उनके लिए एक सेविंग इंस्ट्रूमेंट इंट्रोड्यूस किया गया है। मेरी राय में अच्छा कदम है, यू नो, इससे जो खासकर अगर हम देखते हैं जैसे यू नो जो महिलाएँ कैश रखती हैं, यू नो दूर रूरल एरियाज़ में कैश रखती हैं, उसको कहीं छोटी बचत में नहीं निवेश कर पाती हैं, वो इस तरह के सेविंग सर्टिफिकेट में निवेश कर देंगे।
हम्म और ये लॉक इन होगा इसमें दो साल का मेरे ख्याल।
दो साल का नहीं, उसमें प्री मैच्योर विड्रॉल का भी फ्लेक्सिबिलिटी रहेगा, अभी उसकी डिटेल्स आएंगी, लेकिन वो फ्लेक्सिबिलिटी होगी।
हाँ ठीक है, तो दो मार्च 2025 तक आपका निवेश ये किया जा सकता है, दो साल का ये जो है लॉक इन रहेगा, प्रीमेच्योर विड्रॉल की इजाज़त होगी। 7.5% इस पर return दे रही है सरकार। अब ये 7.5 से ज़्यादा देती है अगर महिलाओं को प्रोत्साहन देना है।
आप उस चीज़ को समझिए, सरकार ने ये जो सेविंग प्रोडक्ट निकाला ये उनके लिए निकाला जो शायद इनकम के दायरे में नहीं आते हैं, ठीक है ना। वुमेन्स जो इनकम के दायरे में नहीं आते हैं या Income Tax स्लैब में, जीरो टैक्स स्लैब में आ गए, उनके लिए तो बहुत अच्छा है, साढ़े सात परसेंट पूरी तरह से साढ़े
सो सुकन्या समृद्धि में हमें 7.6% मिल रहा है, तो इसमें थोड़ा
हाँ, तो उसमें लेकिन खासकर वो टैक्स एग्जेम्प्ट करा हुआ है ना। हाँ, अभी इसकी कोई क्लैरिटी नहीं है, इसकी कोई क्लैरिटी नहीं है।
हाँ, तो ये टैक्स एग्जेम्प्टेड नहीं होगा क्या? ओके, और वैसे भी अगर आप न्यू रिजीम में होंगे तो <laughs> तब तो
और देखिए वैसे भी छोटी अवधि की स्कीम है, मैं ये नहीं बोलता इसको सरकार शायद टैक्स एग्जेम्प्टेड कर दे, दो साल की स्कीम है, एक तरह से आप समझ लो कि दो साल का फिक्स डिपॉजिट इंट्रोड्यूस किया गया है, लेकिन सरकार की तरफ से है तो साढ़े सात परसेंट आपको मिलेगा।
ओके हम्म हम्म ठीक है, ओके
तो क्योंकि दो लाख जो मैक्सिमम कैपिंग है, मैं उससे यही समझ रहा हूँ कि जो यू नो छोटी निवेशक हैं, महिलाएं खासतौर पे या गर्ल चाइल्ड जो रूरल एरियाज में भी रहते हैं, उनके लिए इस तरह का सेविंग प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया है।
ठीक है। अच्छा, दो लाख की कैपिंग है, आई मिस दैट पॉइंट. अच्छा, दो लाख का ही आप ये खरीद पाएंगे, दो लाख या उससे नीचे का, दो साल की लॉक इन है, दो लाख का खरीद पाएंगे, सात पॉइंट पाँच फीसदी का ब्याज है।
हम्म।
महिलाओं के लिए एक स्कीम एक लेकर आई गई है। इसके अलावा वरिष्ठ नागरिकों के लिए अच्छी खबर आई है जिन्हें
वरिष्ठ नागरिकों के लिए बहुत बड़ा बेनिफिट इंट्रोड्यूस किया गया है और ख़ासकर ऐसे टाइम पे जब उनको एक अच्छा इंटरेस्ट रेट मिल रहा है और क्योंकि सीनियर सिटीजन्स you know काफ़ी जो है हताश थे पिछले कुछ टाइम से, इन्फ्लेशन बढ़ गया, कर्जे बढ़ गए, you know आय करने के जो आय कमाने के जो ज़रिए हैं वो थोड़े कम हो गए, तो उनके लिए एक बड़ा अच्छा बेनिफिट इंट्रोड्यूस किया गया।
हम्म हम्म।
सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम काफ़ी पॉपुलर है और मेरे ख्याल से हर वरिष्ठ नागरिक उसमें निवेश करता है। लेकिन एक ये ज़रूर शिकायत थी कि इसमें लिमिट जो है बहुत कम है, पंद्रह लाख रुपए लिमिट, उसको डबल कर दिया तीस लाख तक।
बहुत बढ़ा दी, जस्ट डबल कर दी जो थी ना।
अब आप तीस लाख तक आठ परसेंट के ब्याज पे सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम से जो है इसमें कमा सकते हैं।
ओके, ये ये अच्छा मूव है मुझे लगता है। आठ परसेंट का ब्याज उनको मिल रहा है, लेकिन ये टैक्स फ्री नहीं है, इस पर टैक्स तो लगता है, लगेगा।
ये बहुत बढ़िया मूव है, ये बहुत बढ़िया मूव है। सीनियर टैक्स लगता है लेकिन एट परसेंट आज के दौर में अच्छा मिल रहा है सीनियर सिटीजन्स को। अगर मैं दूसरे प्रोडक्ट को कंपेयर करूं तो उससे तो ज़्यादा ही मिल रहा है।
हम्म
लेकिन और रेगुलर इनकम के लिए वो लोग इसको यूज़ करते हैं कि क्वार्टरली इंटरेस्ट पेमेंट होता है तो वो क्वार्टरली इंटरेस्ट आएगा, वो उनके खर्चों को उससे खर्चे वहन होंगे। तो अब क्योंकि क्या होता है ना कि उस एज पे आके आप फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट ढूंढते हैं, फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट जो है उसकी बहुत लिमिटेशंस है और बहुत कम है अगर हम देखेंगे तो।
हम्म हम्म
इसमें अगर तीस लाख की लिमिट कर दी है तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा कदम है ये और सीनियर सिटीजन्स को काफ़ी फ़ायदा होने वाला है।
ठीक है, तो ये जो है सीधा पंद्रह लाख तक का भी निवेश कर पाते थे सीनियर सिटीजन, अब कर पाएंगे तीस लाख तक का निवेश, आठ परसेंट का ब्याज अभी सरकार इस पर दे रही है। कुछ रिएक्शन ले लेते हैं। जॉन लिख रहे हैं गवर्नमेंट एक तरह से जो है सिंप्लीफाई नहीं बल्कि लोगों को कंफ्यूज कर रही है। <laughs> Do you agree?
नहीं, कंफ्यूज नहीं कर रही है। आई थिंक सीनियर सिटीजन की जो शिकायत है उसको उन्होंने दूर किया है। प्रोडक्ट अच्छा है सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, मेरे हिसाब से हर सीनियर सिटीजन इसमें निवेश करता है और जब इंटरेस्ट रेट इतने हाई पहुंच गए
नहीं नहीं, जॉन का सवाल था कि ये पूरे टैक्स वाले सिस्टम को।
पूरे टैक्स वाले को देखिए, मेरा तो एक ही मानना है, आपको मैसेज दे रही है ना सरकार हाँ। कि भाई नए टैक्स रिजीम में ही जाएंगे आगे चल के हम, ये वही मैसेज है उसको क्लियर कर रही है सरकार।
राइट राइट, बिना बोले सब कुछ बोल दिया <laughs> आज वित्त मंत्री ने। आ, कमलेश पूछ रहे हैं कि डिसेबल्ड एक्स सर्विस की जो पेंशन है आ, उस पे जो टैक्स एग्जेम्पशन है वो कंटिन्यू रहेगा ना? आई थिंक इस पे तो कुछ ऐसा ना सर।
वो फैमिली वो फैमिली पेंशन के अंडर में आता है और फैमिली पेंशन को स्टैंडर्ड डिडक्शन नए उसमें भी इंट्रोड्यूस किया है, तो मेरे हिसाब से वो बेनिफिट कंटिन्यू है।
ओके, श्याम जी पूछ रहे हैं कि interest under new deposit scheme for women is it exempted और नॉट?
ये क्लैरिटी नहीं है अभी। आई थिंक ये कोई finance बिल आएगा या कुछ टाइम के बाद सरकार इंट्रोड्यूस करेगी।
हम्म ये एग्जेम्प्ट है कि नहीं, पर क्योंकि मैं मान के चल रही हूँ छोटी बचत योजना है तो इसमें कुछ होगा कि जो आप निवेश करें उस पर कोई छूट होगी या फाइनल होगी, पर इंतजार करना होगा उसका। अच्छा, do you think in future simple exemptions like 80C will be introduced in the new regime?
बहुत मुश्किल है, मुझे नहीं लगता। अगर सरकार, अब हम नए टैक्स रिजीम में जा ही इसलिए रहे हैं कि सरकार वो डिडक्शन ख़त्म कर सके, तो उसको दोबारा इंट्रोड्यूस करेगी और फिर से नए टैक्स रिजीम को पुराने टैक्स रिजीम की तरह करेगी, मुझे नहीं लगता।
हाँ हाँ।
हम यूनिफॉर्म टैक्स रिजीम की बात कर रहे हैं कि यूनिफॉर्म टैक्सेशन हो, उसमें डिडक्शन ना हो और आप एक ही टैक्स पे कर रहे हैं।
सो अनलाइकली है अनुराग जी कि ऐसा कुछ करेगी, क्योंकि वो तो आई एटीसी को अभी बाय बाय करने के मूड में है, तो फिर क्यों उसे लेकर आएगी, नए स्वरूप में भी क्यों लेकर आएगी, कम से कम कुछ सालों तक तो नहीं लेकर आएगी।
हाँ।
ओके, शिव चंद्रा ने लिखा है खोदा पहाड़ निकली चूहिया, आपके विचार हैं, मेरे नहीं। <laughs> ठीक है, अभी श्याम जी पूछा, हमने पैन की बात कही थी शुरुआत में कि बहुत बड़ी कुछ हम आपको खबर बताएंगे पैन से जुड़ी हुई। बहुत अच्छा सवाल है श्याम जी। आई थिंक ये जो है ना, हम लोग सिर्फ नए पुराने टैक्स रिजीम, कितना टैक्स बचेगा, कितना टैक्स, उसमें उलझ जाते हैं। तो पैन बहुत ही ज़रूरी आपका एक दस्तावेज, आपकी आइडेंटिटी बनने वाली है। क्यों जितेंद्र जी?
देखिए, अभी तो सरकार ने जितना भी डिजिटल सिस्टम है गवर्नमेंट एजेंसी से रिलेटेड उसमें इंट्रोड्यूस किया है और उसमें ये बोला है कि पैन आपका सिंगल आइडेंटिफायर डॉक्यूमेंट हो जाएगा, मतलब आपकी आइडेंटिफिकेशन पैन कार्ड से होगी।
हम्म
तो एक बहुत बड़ा कदम है क्योंकि सबके पास पैन कार्ड है, जो नहीं है वो लेंगे और एक सिंगल आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट बन जाएगा। तो अभी इसको मेरे ख्याल से धीरे धीरे फिर मुझे ऐसा लगता है आने वाले टाइम में पैन ही आपकी आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट बन जाएगा धीरे।
हम्म हम्म
ये एक और इंट्रोड्यूस है। और इसके अलावा एक और जो वन स्टॉप सॉल्यूशन जो इंट्रोड्यूस किया है सरकार ने for updating your address and KYC, मेरे हिसाब से केवाईसी को बहुत ही स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश की है सरकार ने। आप डिजी लॉकर यूज़ करते हैं, डिजी लॉकर में आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड है। अब आपके आधार में एड्रेस चेंज हुआ, आपको कुछ नहीं करना है, उधर आधार में एड्रेस चेंज हुआ, इधर सीधा आपको सिर्फ एक डिजी लॉकर में अपडेट बटन दबाना है, आपका डॉक्यूमेंट अपडेट हो गया। इसी डिजी लॉकर से फिर आप सब जितनी इंस्टीट्यूशन जो भी केवाईसी करना चाहते हैं वो सिर्फ डिजी लॉकर का एक्सेस मांगेंगे आपसे, आपने एक्सेस दे दिया, आपका केवाईसी कंप्लीट हो गया।
तो इसमें सभी होगा, मुझे लगता है mutual fund भी होगा, स्टॉक डीमैट अकाउंट है, ओके।
सभी आ जाएंगे, सभी आ जाएंगे, सभी आ जाएंगे। आपको एक सिंपल सा प्रोसेस बताता हूँ, आप पासपोर्ट
और ये बैंक्स में जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनको बार बार जाकर के एक लाइफ सर्टिफिकेट वगैरह जो देना होता है, केवाईसी, वो तो डिजी लॉकर।
उन सब के लिए बहुत आसान हो जाएगा।
हाँ,
डिजी लॉकर बहुत आसान हो जाएगा। Digi locker one stop solution बनने वाला है केवाईसी का। मतलब अभी तो पैन आधार है, बाद में कोई भी डॉक्यूमेंट होगा आप डिजी लॉकर में अपलोड कीजिए और इंस्टीट्यूशन केवल डिजी लॉकर से एक्सेस करके आपके घर बैठे ही वो वेरीफाई कर देगा।
तो डिजी लॉकर हमें फ़ोन पर डाउनलोड करना होता है, ये एक ऐप है और इसमें फिर हमें अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड,
फोन पे ऐप है, सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ते हैं। आधार जो है यूआईडीएआई से लिंक हो जाता है, आपका वहाँ से अपडेट हो जाता है। एक सिंपल प्रोसेस बताता हूँ जो अभी किया था रिसेंटली कि आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया, पासपोर्ट में सब कुछ कर दिया, अब वो डॉक्यूमेंट अपलोड मांगता है तो वहाँ पे वो डिजी लॉकर का एक्सेस मांगता है। आपने उसको क्लिक किया, डिजी लॉकर लॉगिन किया, वो एक्सेस ले लेता है, यूआईडीएआई से फेच कर, डिजी लॉकर से फेच कर लेता था डाटा और आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया।
और कितने सेफ है हमारा डॉक्यूमेंट उसमें, क्योंकि ये सारी
डिजी लॉकर सरकार द्वारा है तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि सेफ होगा। और जैसा सरकार बोल रही है कि वन स्टॉप सॉल्यूशन बनेगा केवाईसी प्रोसेस।
एम्स तो हैक हो गया, ये हमारे डिटेल्स हैक ना हो, कौन गारंटी देगा?
अब देखिए वो डिटेल में अगर हम जाएंगे तो इस तरह से दुनिया में कोई भी जो है ना चीज़ सिक्योर नहीं मानी जा सकती। But I think for document management system जो इंडिया में चाहिए था, one stop document management system for us, वो शायद सॉल्यूशन आएगा अब धीरे धीरे।
ओके, सो डीजी लॉकर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, आपके पास ये होना चाहिए क्योंकि आपकी केवाईसी जो है बहुत जल्दी इससे ही, इसके ही ज़रिए होने लगेगी। आपको तरह तरह के अपडेशन जा कर के डॉक्यूमेंट उसके लिए नहीं जमा करना होगा। पैन अभी छोटे बिजनेसेस के लिए इसे एकदम कर दिया है कंपलसरी।
जनरली अभी गवर्नमेंट एजेंसीज तक किया है कि जब गवर्नमेंट एजेंसी अगर आप डिजिटल सिस्टम में डील करते हैं तो पैन सिंगल आइडेंटिफाइड डॉक्यूमेंट है, बट मेरी राय में आगे चल के आप देखेंगे कि ये सिंगल आइडेंटिफाइड डॉक्यूमेंट बन जाएगा,
ओके, सो कुछ क्विक बातें जो अभी निकल आ के आ रही हैं। सुमन सौरभ पूछ रहे हैं कि क्या पीएफ, एनपीएस और ग्रेचुटी जो है वो एक्सक्लूड है न्यू टैक्स रिजीम से? यस, वो है, राइट, वो उसमें नहीं है, ठीक है।
वो एक्सक्लूड है।
अनमोल पूछ रहे हैं कि I just lost Anmol, why government want to discourage people from saving money and they are using the new tax regime?
नहीं, आई थिंक इसमें डिस्करेजमेंट तो होगा, ये तो मैं मानता हूँ डिस्करेजमेंट होगा। आप you know क्यों एटी सी के लिए आप इतना इन्वेस्ट करते हैं, आप नहीं करेंगे इन्वेस्ट। आप लाइफ insurance टैक्स बेनिफिट के लिए ले, लिया जाता था, वो ख़त्म हो जाएगा, लाइफ insurance नहीं लेना चाहेंगे। अब अगर एटी सी नहीं है तो आपको तो टर्म insurance के प्रीमियम पे भी आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो फिर आप क्यों टर्म insurance, मतलब वो बेनिफिट आप नहीं देखेंगे फिर, ठीक है ना। तो क्या होता है कि हमारे यहाँ पे ट्रेडिशनली हम लोग क्योंकि सेविंग economy है और ट्रेडिशनली टैक्स बेनिफिट के लिए हम लोग बहुत सेव करते हैं, तो शायद वो सेविंग हैबिट जो है इसमें कम हो जाएगी।
Right, right. Okay, so Anurag ji कह रहे हैं कि उन्होंने ही पूछा था कि एटीसी क्या नए फॉर्म में आएगा, तो वो कह रहे हैं इसीलिए कि लोग जिन्होंने होम loan ले रखा है उनके लिए सेक्शन 24 और प्रिंसिपल की छूट ले रहे हो, तो बिल्कुल उनके लिए थोड़ा सा मतलब loss रहेगा अगर वो नए टैक्स रिजीम में जाते हैं। लेकिन जैसा कि मैं शुरुआत से कह रही हूँ, बिना कुछ कहे, बिना किसी अनाउंसमेंट के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने साफ कह दिया है कि देखिए अब जो है नई रिजीम वो डिफ़ॉल्ट है, यानी डिफ़ॉल्ट रिजीम है वो, वो उसी के तहत और वो मान रहे हैं कि लोग भरेंगे अपने टैक्सेस को और पुरानी रिजीम भी कंटिन्यू करे रहेगी, लेकिन कब तक रहेगी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क।
हाँ, बट आई थिंक हम लोगों को प्रिपेयर हो जाना चाहिए।
ओके <laughs> जैसे कि शुरुआत से मैं रो रही हूँ कि ऐसा क्यों कि ओल्ड रिजीम को कुछ नहीं दिया, शुरुआत से जितेंद्र सर कह रहे हैं कि देखिए प्रिपेयर हो जाइए, prepare yourself, prepare yourself, so prepare yourself. Thank you जितने लोग लाइव हमारे साथ जुड़े थे। लेकिन इस शो के तुरंत बाद हम लाइव शो स्टॉक बाजार पर भी लेकर आने वाले हैं। उसका मूड थोड़ा सा अभी जो मैं चेक कर रही थी कि दबाव में नजर आ रहा था स्टॉक बाजार, तो स्टॉक बाजार में क्या हलचल है बजट को लेकर, वहां से किस तरह के रिएक्शन आ रहे हैं वो अभी विपुल सिंह लेकर आएंगे हमारे गेस्ट अविनाश गोरक्षकर के साथ। sensex में तो ओ my गॉड 280 अंकों की गिरावट नजर आ रही है, nifty में भी एक सौ बयासी अंकों की गिरावट है, लालम लाल हो रहा है बाजार। क्यों है ऐसा रिएक्शन बाजार का, अभी आपको फिगर आउट करेंगे विपुल सिंह, अविनाश गोरक्षकर होंगे उनके साथ market एक्सपर्ट इस लाइव के तुरंत बाद। तो money9 के साथ जुड़े रहिए। Thank you for watching us.